साथियों, आज का हमारा टॉपिक है खेल से संबंधित ट्रॉफियाँ और कप। किस खेल में कौन सा कप या ट्रॉफी दिया जाता है, इसका संपूर्ण निचोड़ आज की इस क्लास में देखेंगे। टॉप 55 वो सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो कि आपसे परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, वो क्वेश्चंस मैंने आज की इस क्लास में ऐड कर दिया है। ये क्वेश्चंस आपके सभी एग्जाम्स के लिए, चाहे वो एसएससी का कोई एग्जाम हो, रेलवे का कोई एग्जाम हो, कोई भी स्टेट लेवल की आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम्स में आपसे पूछे जाएँगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष राज और स्वागत है आप सभी साथियों का एक्समार्ट स्टडी 2.0 यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस। आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है, राधा मोहन कप का संबंध किस खेल से है? ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है, तो ध्यान से देखिएगा। राधा मोहन कप का संबंध किस खेल से है? तो साथियों याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, पोलो से। ठीक है, ये जो राधा मोहन कप है ये किस खेल में दिया जाता है? तो पोलो में। Option number A polo correct हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय टेनिस खेल प्रतियोगिता घास के मैदान पर खेली जाती है? यानी इनमें से वो कौन सी अंतर्राष्ट्रीय टेनिस खेल प्रतियोगिता है जो कि भाई घास के मैदान में खेली जाती है? तो याद रखना विंबलडन। देखिए विंबलडन ट्रॉफी जो है ये टेनिस में दिया जाता है और याद रखना ये टेनिस का सबसे पुराना खेल है, यानी सबसे पुराना ट्रॉफी है ये विंबलडन, और ये एकमात्र टेनिस प्रतियोगिता है जो कि भाई घास के मैदान पर खेला जाता है। तो याद रखना विंबलडन यहां आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कोपा कप। देखिए कोपा कप किस खेल से संबंधित है? तो साथियों ध्यान दीजिए, कोपा कप का संबंध जो है ये फुटबॉल खेल से है। राइट आंसर होगा option number A football. Next question है, सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? तो भाई देखिएगा सुदीरमन कप का संबंध किस खेल से है? तो साथियों ध्यान दीजिए, करेक्ट आएगा बैडमिंटन से। ये जो सुदीरमन कप या ट्रॉफी है ये बैडमिंटन खेल में दिया जाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए, भारत का प्राचीनतम फुटबॉल टूर्नामेंट कौन सा है? यानी भारत का सबसे प्राचीन, सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट कौन सा है, ये पूछा जा रहा है। तो याद रखना डूरंड कप, डूरंड कप। ठीक है, तो डूरंड कप का संबंध किस खेल से है? याद रखना फुटबॉल से। आगे देखिए, रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? तो देखिए रोवर्स कप जो है, ये रोवर्स कप ये किस खेल में दिया जाने वाला ट्रॉफी है? तो याद रखिए करेक्ट आएगा फुटबॉल में। Option number A football correct हो जाएगा। क्लास बिल्कुल सुपर फास्ट आपको करवाएँगे, तो साथियों क्लास को एक लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के पास इस क्लास को जरूर शेयर करना। अगर आप में से कोई भी साथी ऐसे हैं जो आज पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना। आगे देखिए नेक्स्ट है, डेविस कप किस खेल से संबंधित है? तो भाई डेविस कप का संबंध किस खेल से है साथियों? याद रखिएगा लॉन टेनिस से, टेबल टेनिस नहीं, lawn tennis, option number C.
नेक्स्ट है डेविस कप किस खेल से संबंधित है? तो भाई देखिए डेविस कप की बात करें ना तो ये क्वेश्चन साथियों रिपीट हो गया है, याद रखना लॉन टेनिस से, माफी चाहते हैं ये बाय मिस्टेक रिपीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो देखिए थॉमस कप का संबंध किस खेल से है? तो याद रखना थॉमस कप बैडमिंटन में दिया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा बैडमिंटन। आगे देखिए डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो अभी मैंने आपको बताया था कि भारत का सबसे प्राचीनतम फुटबॉल खेल है डूरंड कप, जो कि साथियों फुटबॉल से संबंधित है। आगे देखिए नेक्स्ट है यूरो कप किस खेल से संबंधित है? तो देखिएगा यूरो कप जो है ये किस खेल में दिया जाता है? तो साथियों याद रखना करेक्ट हो जाएगा फुटबॉल में, option number B football. Next है प्रिंस ऑफ वेल्स कप। देखिए प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना प्रिंस ऑफ वेल्स कप जो है ये गोल्फ में दिया जाता है। किसमें? तो गोल्फ में। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है वेटन कप किस खेल से संबंधित है? तो ध्यान से देखिए वेटन कप का संबंध किस खेल से है? तो भाई हॉकी से। और साथियों ये हॉकी का सबसे पुराना कप भी है, याद रखना वेटन कप, ठीक है। आगे देखिए उबर कप किस खेल से संबंधित है? उबर को उबेर भी बोलते हैं, तो उबर कप का संबंध जो है बैडमिंटन से ही है, option number C badminton. Next question है वेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो देखिए वेलिंगटन ट्रॉफी जो है ये किस खेल में दिया जाने वाला ट्रॉफी है? तो नौकायान में, याद रखिए नौकायान, ऑप्शन नंबर सी नौकायान राइट है। अगला क्वेश्चन है एजरा कप का संबंध किस खेल से है? तो साथियों ध्यान दीजिए एजरा कप किस खेल से संबंधित है? तो करेक्ट आएगा पोलो से, option number C polo. Next है कोनिका कप किस खेल से संबंधित है? तो देखिए कोनिका कप जो है ये किस खेल में दिया जाता है? याद रखिएगा बैडमिंटन में। यहां भी आपका राइट होगा option number A badminton. Next question है राइडर कप, जो कि साथियों बहुत ज्यादा पूछा जाता है। तो देखिए राइडर कप किस खेल में दिया जाता है? तो राइडर कप भी गोल्फ में दिया जाता है, option number D golf. Next है रणजी ट्रॉफी किससे संबंधित है? तो भाई रणजी ट्रॉफी जो है ये क्रिकेट से संबंधित है साथियों, तो करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी क्रिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी टेनिस स्पर्धा ग्रैंड स्लैम से संबंधित नहीं है? तो देखिए इनमें से कौन सी टेनिस स्पर्धा है जो कि भाई ग्रैंड स्लैम से संबंधित नहीं है? तो देखिए Wimbledon, US Open, French Open, इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन ओपन, ये सभी ग्रैंड स्लैम है, लेकिन इटालियन ओपन जो है ये ग्रैंड स्लैम नहीं है। याद रखना ये Wimbledon, US Open, French Open या ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है ये सभी टेनिस से संबंधित है। किस खेल से? तो टेनिस से। आगे देखिए भारत की सबसे पुरानी हॉकी टूर्नामेंट कौन सी है? तो अभी मैंने आपको बताया था हॉकी का सबसे पुराना टूर्नामेंट कौन सा है? वेटन कप है। तो क्या आंसर बताओगे? Option number A Wetton cup.
आगे देखिए, पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता क्या कहलाती है? तो साथियों देखिए, पुरुषों का जो बैडमिंटन प्रतियोगिता है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिए करेक्ट आंसर होगा थॉमस कप के नाम से, थॉमस कप। और अगर पूछे महिलाओं का महिलाओं का बैडमिंटन प्रतियोगिता क्या है तो याद रखिए उबेर कप। ठीक है, आगे देखिए, इंदिरा गांधी स्वर्ण कप का संबंध किस खेल से है? देखिए, इंदिरा गांधी स्वर्ण कप का संबंध किस खेल से है? याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी प्रतियोगिता से, ऑप्शन नंबर बी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी प्रतियोगिता। आगे देखिए, इंग्लैंड एवं ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले टेस्ट मैचों की श्रृंखला को क्या कहा जाता है? तो इंग्लैंड एवं ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले टेस्ट मैचों की श्रृंखला को एसेज के नाम से जाना जाता है। यानी अगर आपसे डायरेक्ट पूछे कि एसेज का संबंध किस खेल से है तो क्या बताओगे? एसेज किस कप से संबंधित है? तो भाई एसेज कप ये क्रिकेट से संबंधित है। ओके, आगे देखिए, सुल्तान अजलन शाह हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन कौन सा देश करता है? तो भाई सुल्तान अजलन शाह हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन कौन सा देश करता है? तो Malaysia, option number B correct हो जाएगा। सुब्रोतो कप, देखिए सुब्रोतो कप किससे संबंधित है? तो साथियों देखिए, सुब्रोतो कप का संबंध किस खेल से है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो याद रखिए सुब्रोतो कप का संबंध भी जो है वो आपका फुटबॉल से है। तो इस क्वेश्चन के लिए भी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A football. आगे देखिए अगला है एंथनी डी मेली, देखो एंथनी डी मेलो ट्रॉफी किसके बीच खेली जाने वाली टेस्ट क्रिकेट श्रृंखला से संबंधित है? तो एंथनी डी मेलो ट्रॉफी जो है ये भारत, याद रखना सभी, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जाने वाली एक क्रिकेट खेल का ट्रॉफी है। तो ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा यहाँ आपका, इंग्लैंड और भारत के बीच खेले जाने वाली क्रिकेट ट्रॉफी। आगे देखिए, देखिए Australian Open, Australian Open lawn tennis tournament से प्रारंभ कर अन्य तीन बड़े लॉन टेनिस टूर्नामेंट का निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुक्रम सही है? यानी ग्रैंड स्लैम में कौन-कौन से वो चार खिलाते हैं? एक तो ऑस्ट्रेलियन ओपन हो गया, एक आपका फ्रेंच ओपन होता है, एक विंबलडन होता है और एक यूएस ओपन होता है। तो ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा और एक आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन यहाँ दिया, यहाँ दिया हुआ था सबसे पहले। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस कप या ट्रॉफी का संबंध लॉन टेनिस से है? तो देखिए इनमें से कौन सा कप या ट्रॉफी है जिसका संबंध साथियों लॉन टेनिस से है? तो याद रखिएगा यहां आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो डेविस कप का, option number B Davis cup. Santosh cup या संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो देखिए संतोष ट्रॉफी या संतोष कप का संबंध फुटबॉल खेल से है, option number C football. Bardhaman trophy किससे संबंधित है? देखिए वर्धमान ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? याद रखिएगा भारोत्तोलन से, भारोत्तोलन यानी वेट लिफ्टिंग। आगे देखिए रंगास्वामी कप का संबंध किस खेल से है? याद रखिए रंगास्वामी कप बहुत ज्यादा पूछा जाता है, तो भाई हॉकी से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी हॉकी। अगला है स्टानल कप किससे संबंधित है? तो स्टानल कप का संबंध है आइस हॉकी से, यानी हॉकी से ही है, तो option number D ice hockey correct होगा।
आगे देखिए, इंडियन ग्रीन से संबंधित ट्रॉफी कौन सी है? तो इंडियन ग्रीन ये किससे संबंधित है? तो चैलेंजर ट्रॉफी से। और चैलेंजर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो भाई याद रखिएगा क्रिकेट खेल से, ठीक है। क्रिकेट खेल में चैलेंजर ट्रॉफी दिया जाता है। चैंपियंस ट्रॉफी या चैलेंजर ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी क्रिकेट में नहीं दी जाती है? तो देखिए Ranji trophy, Deodhar trophy, Ashes trophy, ये तीनों क्रिकेट में दिया जाता है। लेकिन राइडर कप अभी मैंने आपको बताया था कि ये साथियों गोल्फ में दिया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, ये क्रिकेट से संबंधित नहीं है। होलकर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? बहुत ज्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए होलकर ट्रॉफी की अगर यहाँ हम बात करें तो ये साथियों ब्रिज खेल में दिया जाता है। ब्रिज क्या होता है, किस प्रकार का खेल होता है? तो देखो साथियों ब्रिज जो है ना एक मुश्किल कार्ड गेम है, यानी बावन पत्ती का जो ताश होता है ना, कार्ड का एक गेम है जिसको चार लोग खेलते हैं, याद रखना, ठीक है। आगे देखिएगा, निम्न ग्रैंड स्लैम टाइटल में से किसकी या किसकी रोने, देखिए रोलैंड गैरोस टाइटल भी, टाइटल भी कहा जाता है, यानी ये जो चार ग्रैंड ग्रैंड स्लैम होते हैं इनमें से वो कौन सा ग्रैंड स्लैम है जिसको रोलैंड गैरोस भी कहा जाता है? तो भाई रोनाल्ड रो, याद रखना, माफी चाहते हैं यार, रोलैंड गैरोस के नाम से फ्रेंच ओपन को जाना जाता है साथियों। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, फ्रेंच ओपन। आगे देखिए नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो भाई देखिए नेहरू ट्रॉफी का संबंध साथियों हॉकी से है, ऑप्शन के अनुसार इसको बताना है। वैसे देखिए यहां पर साथियों अगर आपसे पूछे ना, देखिए नेहरू कप, तो यहां पर आपका फुटबॉल से भी ये जुड़ा हुआ है। नेहरू ट्रॉफी की बात करें तो ये नौका दौड़ से भी जुड़ा हुआ है और जवाहरलाल नेहरू हॉकी टूर्नामेंट से भी ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये आपको ऑप्शन के अनुसार बनाना है। अब देखिए यहां पर जो है इस क्वेश्चन का आंसर हॉकी भी होगा, फुटबॉल भी होगा, ठीक है, याद रखना हॉकी और फुटबॉल भी होगा। तो इसको काट कर जो है ना ए और बी दोनों कर देते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी इसको करेंगे ए और बी दोनों, ठीक है। चलिए आगे देखिए, ओलंपिक खेलों में से किस खेल के लिए बेल वार्कर कप दिया जाता है? तो ओलंपिक खेलों में वो कौन सा खेल है जिसके लिए बेल वार्कर कप या ट्रॉफी दिया जाता है? तो याद रखिए यहां आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुक्केबाजी में, ऑप्शन नंबर बी मुक्केबाजी। आगा खां कप किस खेल में दिया, दिया जाता है? तो भाई आगा खां कप का संबंध किस खेल से है? तो हॉकी से, option number A hockey. Duleep trophy किस खेल से संबंधित है? तो साथियों देखिए दिलीप ट्रॉफी किससे संबंधित है? दिलीप ट्रॉफी हो, ईरानी ट्रॉफी हो, देवधर ट्रॉफी हो, वर्धमान ट्रॉफी हो, ये सभी क्रिकेट से संबंधित है, option number B cricket. Chadha cup, देखिए चड्डा कप किस खेल से संबंधित है? तो भाई देखिए चड्डा कप का संबंध साथियों हॉकी से है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, हॉकी से। आगे देखिए देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना देवधर ट्रॉफी की बात करें तो ये क्रिकेट से संबंधित है। आगे देखिए मर्डेका कप का संबंध किस खेल से है? तो बहुत ज़्यादा ये पूछा जाता है, याद रखना मर्डेका कप का संबंध फुटबॉल से है। ऑप्शन नंबर भी यहाँ करेक्ट हो जाएगा साथियों, फुटबॉल से। आगे देखिए सर जहां कप, देखिए sir Jahan cup, Vijay Hazare trophy या एशिया कप किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना sir Jahan cup, Vijay Hazare trophy या एशिया कप जो है ये भी क्रिकेट से संबंधित है। Option number B cricket. FIFA world cup किस खेल से संबंधित है? तो देखिएगा फीफा वर्ल्ड कप जो है साथियों ये फुटबॉल से संबंधित है, तो भाई राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी फुटबॉल से। आगे देखिए महाराजा रंजीत सिंह गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो याद रखिए महाराजा रंजीत सिंह गोल्ड कप जो है ये आपका हॉकी से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा हॉकी से। आगे देखिए अमृत दीवान कप किस खेल से संबंधित है? तो देखिए अमृत दीवान कप की बात करें तो ये बैडमिंटन से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए आईसीसी वर्ल्ड कप, देखिए आईसीसी वर्ल्ड कप तथा सहारा कप किस खेल से संबंधित है? तो ये तो भाई क्रिकेट से संबंधित है, ऑप्शन नंबर भी करेक्ट होगा। देखिए सुल्तान अजलन शाह कप किस खेल से संबंधित है? अभी मैंने आपको बताया था ये मलेशिया में आयोजित होता है इसी क्लास में, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। बताइए सभी, सुल्तान अजलन शाह कप का संबंध किस खेल से है? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले आप लोग सभी साथी इस क्वेश्चन का आंसर जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, क्या आंसर होगा। यही आपका आज का टेस्ट का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों सीके नायडू कप, देखिए सीके नायडू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना सीके नायडू ट्रॉफी का संबंध जो है वो आपका क्रिकेट खेल से है, तो यहाँ भी आपका राइट आंसर होगा cricket, option number A. Dhyanchand trophy किस खेल से संबंधित है? तो भाई मेजर ध्यानचंद ट्रॉफी जो है ये हॉकी में दिया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा हॉकी। ईरानी ट्रॉफी तथा जिलेट कप किस खेल से संबंधित है? तो देखिए ईरानी ट्रॉफी या जिलेट जिलेट कप का संबंध क्रिकेट से ही है, option number C right answer होगा क्रिकेट से। अगला क्वेश्चन है जीडी बिरला, देखिए जीडी बिरला ट्रॉफी ये किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना जीडी बिरला ट्रॉफी भी क्रिकेट में ही दिया जाता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा क्रिकेट। नेक्स्ट है हाफ मैन कप किस खेल से संबंधित है? तो साथियों देखिए हाफ मैन कप का संबंध जो है वो आपका टेनिस से है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा टेनिस। आज की इस क्लास में तमाम वो महत्वपूर्ण ट्रॉफियां और कप मैंने कवर करा है जो आपसे पेपर में पूछे जाते हैं, और बिल्कुल सुपर फास्ट क्लास आपको करवाए हैं क्योंकि साथियों आपका समय बहुत कीमती है, कम समय में आपको पढ़ना है। तो क्लास कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर क्लास पसंद आया है तो अपने पांच दोस्तों को जरूर शेयर करना, क्योंकि साथियों क्लास आप शेयर करते हैं दूसरों का भला करते हैं, जो दूसरों का भला करता है उसके साथ भी हमेशा भला होता है। बाकी कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको क्वेश्चंस कैसे लगे हैं, और क्लास को लाइक शेयर जरूर करना। अगर आप में से कोई भी साथी ऐसे थे जो पहली बार आए थे, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।